Hello guys, welcome back to the channel. तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे WordPress के dashboard के बारे में। इसमें मैं आपको कुछ ऑप्शंस बता दूंगा और ऐसे ही हम इसे दो तीन वीडियोस में डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी होगी जिसमें मैंने बताया था कि हम WordPress को इंस्टॉल कैसे कर सकते हैं हमारे लोकल सर्वर में, ठीक है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी होगी तो मैं उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से इजीली जाके देख सकते हो। अगर आपने वो वीडियो देखी है तो आप अभी WordPress के dashboard के बारे में देखेंगे, ठीक है। तो मैं अभी पहले WordPress ओपन कर लेता हूँ। हमारा था local host slash and then हमारे प्रोजेक्ट का नाम था प्रोजेक्ट अंडरस्कोर डी ई वी, ठीक है। और देखिए, अगर आपको WordPress का एडमिन ओपन करना है तो आपको क्या करना है, सिंपली इसके आगे और एक स्लैश करके डब्ल्यू पी हाइफन एडमिन देना है, ठीक है। अगर आप ये दोगे तो ही आप WordPress के dashboard में जा सकते हो, ठीक है। अगर आप ये नहीं देते हो, जैसे अभी मैंने ये निकाल दिया और सिर्फ मैंने सिर्फ अभी प्रोजेक्ट फोल्डर डाला है, तो मैं अभी इसको एंटर करूंगा तो आप देखोगे कि हम जा रहे हैं सीधा फ्रंट एंड पे, ओके। हाँ, अगर आप पहले से ही लॉगिन हो इसमें और आप फ्रंट एंड पे जाते हो तो आपको यहाँ पे ऑप्शन आता है वापस से dashboard में जाने के लिए। बट अगर आप लॉगिन नहीं हो पहले से तो ये जो टॉप बार आ रहा है वो नहीं आएगा, ठीक है। तो अगर ये टॉप बार नहीं आ रहा है और आपको WordPress के dashboard में लॉगिन करना है तो आप कैसे कर सकते हो, तो सिंपली आपको यहाँ पे डब्ल्यू पी एडमिन लिखना है ऐसे और इसको करना है एंटर। तो अभी मैं पहले से लॉगिन था तो इसलिए मैं डायरेक्टली WordPress के dashboard पे आ चुका हूँ। अगर मैं लॉगिन नहीं होता तो मुझे यूज़र नेम और पासवर्ड डालने के लिए पूछता ये। तो अभी तो मैं लॉगिन हूँ तो सिंपली मैं अभी इजीली dashboard में आ चुका हूँ, ओके। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि ये WordPress का टॉप बार में क्या-क्या ऑप्शंस है और हम सिर्फ अपडेट्स देखेंगे ये क्या होता है, ठीक है। और उसके बाद के वीडियोस में हम ये सारे ऑप्शंस कवर करने वाले हैं, ठीक है। और हाँ, मैं ये WordPress के dashboard के बारे में बता तो रहा हूँ, पर मैं इसमें आपको सारी चीज़ें नहीं बताऊंगा क्योंकि कुछ-कुछ चीज़ें ऐसी है जो हमें यूज़ नहीं होने वाली है। तो हमें जो जो इम्पोर्टेंट है, मतलब वेबसाइट बनाने के लिए वो चीज़ें लगती ही है, वही मैं आपको बताऊंगा। ऐसे नहीं कि हर सारी छोटी-छोटी चीज़ें बताऊंगा और फिर बाद में पता चले कि ये आपके लिए कोई यूज़ ही नहीं हो रही है कहाँ पे। तो इससे अच्छा ये है कि जो चीज़ें यूज़ हो रही है वही आपको बता दूँ, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, अभी जैसे ही हम WordPress के dashboard में लॉगिन होंगे तो यहाँ पे हमको ऑप्शन मिलता है प्रोजेक्ट डेवलपमेंट। अभी ये प्रोजेक्ट डेवलपमेंट क्या है, ये हमने हमारे साइट का टाइटल डाला था इसलिए यहाँ पे आ चुका है प्रोजेक्ट डेवलपमेंट। अगर आप साइट टाइटल कुछ अलग डालते तो आपका यहाँ पे कुछ अलग नाम आता, ठीक है। अगर आपको फ्रंट एंड पे जाना है तो आप यहाँ पे सिंपली आके इसको राइट क्लिक करके ओपन इन न्यू टैब कर सकते हो, ठीक है। तो अभी ये हो गया फ्रंट एंड। हाँ, आप सीधा इस पे क्लिक करके फ्रंट एंड पे भी जा सकते हैं। तो मैंने ओपन इन न्यू टैब क्यों किया, ताकि यहाँ पे हमारा डैशबोर्ड भी ओपन रह सके एक साइड में और फ्रंट एंड भी ओपन रह सके, ठीक है। तो ये अच्छी प्रैक्टिस होती है फास्ट वर्क करने के लिए, ओके। उसके बाद ये जो W ऑप्शन है, यहाँ पे WordPress का लोगो है, इस पे आप आओगे तो आप अबाउट WordPress पे जाओगे तो आपको सिर्फ WordPress के बारे में बताएगा ये कि WordPress का कौन सा वर्जन है और उसमें क्या-क्या चेंजेस किए हैं इस WordPress के अपडेट में, ठीक है। उसके बाद और ऑप्शंस है, जैसे कि आप WordPress के डॉक्यूमेंटेशन पे भी जा सकते हो यहाँ से। उसके बाद सपोर्ट है, फीडबैक है, या फिर आप wordpress.org के साइट पे जा सकते हो जहाँ से हमने WordPress को डाउनलोड किया था। अभी देखिए ये ऑप्शंस और ये जो मेन्यू में ऑप्शंस है, अभी ये तो हमें यूज़ नहीं होने वाले हैं WordPress की वेबसाइट बनाने के लिए। हाँ, ये कभी-कभी हम अबाउट WordPress यूज़ कर सकते हैं, यूज़ नहीं होगा ये तो सिर्फ आप देखोगे कि WordPress का कौन सा वर्जन है और इस वर्जन में WordPress ने क्या-क्या चेंजेस किए हैं, ठीक है। तो ये हो गया ये फर्स्ट ऑप्शन का। ये सेकंड ऑप्शन तो हमने देख ही लिया है पहले से। उसके बाद ये ऑप्शन है, ये क्या है, कमेंट्स है। तो अगर आपके पोस्ट पे कोई कमेंट करता है तो आप यहाँ से उसके कमेंट्स देख सकते हो, ठीक है। अभी तक हमने पोस्ट नहीं देखे हैं, अभी तक हमने कमेंट्स भी नहीं देखे हैं, तो ये ऑप्शन देखने का कोई वैल्यू नहीं है। तो जब हम पोस्ट को कवर कर लेंगे तो आपको ये ज़रूर समझ आएगा कि हम कमेंट्स कैसे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी के लिए इसको यही समझ लो कि ये कमेंट्स है। अगर आपके पोस्ट पे किसी ने कमेंट कर दिया है तो यहाँ पे सिर्फ ये ज़ीरो है, उसकी जगह वन आएगा, टू आएगा, थ्री आएगा, ये यहाँ पे सिर्फ कमेंट काउंट आएगा। जितने आपके WordPress के पोस्ट पे कमेंट्स है यहाँ पे वो डिस्प्ले करेगा, ठीक है। उसके बाद ये ऑप्शंस है, यहाँ पे आपको आपका अगर आपने प्रोफाइल पिक डाला है तो यहाँ पे दिखेगा, या फिर आपने कोई अवतार डाला है यहाँ पे दिखेगा, तो आप यहाँ से उसको देख सकते हो। उसके बाद आप अपने प्रोफाइल को एडिट भी कर सकते हो यहाँ से। तो हम इसको ओपन कर देंगे एडिट प्रोफाइल को। ओके, देखिए अभी एडिट प्रोफाइल का ऑप्शंस आ चुका है। तो अभी हम इसे देखेंगे हमारे नेक्स्ट के नेक्स्ट वीडियो, जब भी ये वीडियो आएगी यूजर्स वाली, उसमें हम सब यूजर्स के बारे में देखेंगे। तो अभी मैं आपको सिर्फ ऑप्शन बता रहा हूँ। अगर आप अपनी प्रोफाइल एडिट करना चाहते हो तो आप सिंपली यहाँ से आके यहाँ पे एडिट प्रोफाइल कर सकते हो, या फिर आप सिर्फ यूजर पे आके यहाँ पे देखिए यहाँ पे प्रोफाइल लिखा है, उस पे आओगे तो भी सेम पेज ही ओपन होगा। ओके, तो चलिए हम वापस आ जाते हैं हमारे डैशबोर्ड पे यहाँ पे। ओके, उसके बाद है ऑप्शन यहाँ पे लॉग आउट का। अगर आप लॉग आउट कर दोगे आपको फिर से ये आपको लॉगिन पेज पे भेज देगा, वहाँ से आपको फिर यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के फिर से लॉगिन होना पड़ेगा। ठीक है, तो ये ऑप्शन है इसके। उसके बाद ये जो मेन्यू है, ठीक है, न्यू, तो ये हमें हेल्प करता है कि अगर हमें न्यू पोस्ट ऐड करना है, न्यू मीडिया ऐड करना है, न्यू पेज ऐड करना है या फिर न्यू यूज़र ऐड करना है, वो सिंपली हम यहाँ से ऐड कर सकते हैं। ओके, अभी ये सारे ऑप्शंस यहाँ पे भी अवेलेबल है, जैसे कि पोस्ट हो गया, मीडिया हो गया, पेजेस हो गया या फिर यूज़र्स हो गया। ये हम यहाँ से भी ऐड कर सकते हैं, बट यहाँ से हमें दिया है क्विक एक्शन के लिए, ताकि हमें बार-बार यहाँ पे जाके फिर यहाँ पे ऐड न्यू करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे सिर्फ न्यू पे जाओ और पोस्ट पे जाओ तो ऐड न्यू पे ही क्लिक होगा। ओके, तो आई होप आपको ये समझ आया होगा। अभी इसके डिटेल में जाने की हमें अभी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम जब नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि हम पोस्ट कैसे क्रिएट करते हैं, मीडिया कैसे क्रिएट करते हैं, ऐड करते हैं, तो हम वहाँ से देखेंगे ही। तो यहाँ पे सिर्फ ये आपके लिए क्विक ऑप्शन है, आप यहाँ से उसको सीधा न्यू करके add new media, post, page और यूज़र, ये चार कर सकते हो। ओके, फिर से अब हम आते हैं डैशबोर्ड पे। ओके, तो यहाँ पे एक अच्छा ऑप्शन दिया हुआ है। तो अभी देखिए ये डैशबोर्ड पे बहुत सारी चीज़ें हैं, ये विजेट्स, इनको विजेट्स बोलते हैं। अभी ये बहुत सारी चीज़ें हैं, तो ये भी आपके लिए शॉर्टकट ही मान लो। देखिए यहाँ से आपको अगर पोस्ट क्रिएट करना है तो आप सिंपली यहाँ से write your first blog post पे क्लिक कर सकते हो, या फिर आपको अबाउट अस पेज क्रिएट करना है तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हो। उसके बाद आपको सेटअप, होम पेज को सेटअप करना है तो आप यहाँ से भी जा सकते हो। बट हम ये सब देखेंगे जब हम ये सारे ऑप्शंस देखेंगे, क्योंकि यहाँ पे इन्होंने दिया है क्विक एक्शन के लिए, बट हमें अभी के लिए पूरा उसको डिटेल में समझना है ताकि हम ये क्विक ऑप्शंस बाद में भी यूज़ कर सके। तो अभी मैं क्या चाहता हूँ कि ये सारे जो ऑप्शंस है यहाँ पे दिए हुए हैं, जैसे कि ये एक्टिविटी हुआ, एट अ ग्लेंस हुआ, या फिर ये क्विक ड्राफ्ट हुआ, ये मुझे नहीं चाहिए अभी ये मेरे डैशबोर्ड पे। तो देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है स्क्रीन ऑप्शंस, उस पर अगर क्लिक करोगे तो अभी मैं चाहता हूँ कि मुझे ये वेलकम टू WordPress नहीं दिखना चाहिए यहाँ पे, तो मैं सिंपली इसको अनचेक कर दूंगा। देखिए वो यहाँ से ऑप्शन चला गया है। ओके, अभी मैं चाहता हूँ ये WordPress इवेंट्स एंड न्यूज़ भी ना दिखे, वो भी चला गया। क्विक ड्राफ्ट्स भी ना दिखे, वो भी चला गया यहाँ से। उसके बाद मैं चाहता हूँ कि मुझे साइट हेल्थ स्टेटस भी ना दिखे, मैंने इसको अनचेक कर दिया। उसके बाद ग्लेंस को भी अनचेक कर दिया, उसके बाद एक्टिविटीज़ को भी कर दिया, उसके बाद PHP update required को भी कर दिया। देखिए अभी ये पूरा WordPress का डैशबोर्ड खाली हो चुका है। ओके, तो आप बोलोगे इसे खाली क्यों रखना है? देखिए अभी आगे जाके हम जब प्लगइन्स इंस्टॉल करेंगे, जैसे एनालिटिक्स प्लगइन हो गया, जैसे जेटपैक का प्लगइन है, वो क्या करेंगे, उनके विजेट्स यहाँ पे डिस्प्ले करेंगे, ताकि फिर हमको यहाँ पे वो ट्रैफिक दिखाता है, उसके बाद हम जब सिक्योरिटी का प्लगइन देखेंगे उसका स्टेटस यहाँ पे आएगा। तो इतने सारे विजेट्स होने से अच्छा है कि हमें दो तीन ही विजेट्स दिखे। हाँ, अगर आप चाहो तो एक दो आपको क्विक के लिए चाहिए तो आप इसे सिंपली मैं वेलकम को रख देता हूँ अभी के लिए। देखिए ये यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो आई होप कि आपको सिर्फ ये स्क्रीन ऑप्शन समझ आया होगा। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि आपको इसे डिसेबल करना ही है, ये सिर्फ आपका प्रेफरेंस है कि आप इसे कैसे दिखाना चाहते हो, ठीक है। तो मुझे हमेशा अच्छा नहीं लगता कि मैं ये सब भर के रखूँ, तो मैं सिंपली यहाँ से इन सबको अनचेक कर देता हूँ ताकि मुझे जो मेरे लिए रिक्वायर्ड ऑप्शंस है वही सिर्फ मुझे यहाँ पे डिस्प्ले हो। ओके, तो आई होप आपको ये समझ आया होगा स्क्रीन ऑप्शंस। उसके बाद हम देखेंगे अपडेट्स। अभी ये जो होम है और डैशबोर्ड, ये दोनों सेम ही लिंक है। अगर आप होम पे भी क्लिक करोगे तो ही आप डैशबोर्ड पे ही जाओगे। ओके, उसके बाद हम आते हैं अपडेट्स पे। ओके, अभी ये WordPress का अपडेट है 5.5.1। ओके, अभी ये WordPress अपडेटेड है तो हमें इसे अपडेट करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो ये ऑप्शन क्यों है? अगर सपोज मान लो अभी आपने WordPress इंस्टॉल किया है और कुछ दिनों बाद उसमें WordPress का न्यू अपडेट आ गया, तो WordPress क्या करेगा, आपको इस जगह पे WordPress शो करेगा कि आपका न्यू वर्जन आ चुका है WordPress का और आप उसे इंस्टॉल करिए। ठीक है, तो सिंपली वहाँ पे एक बटन रहेगा अपडेट WordPress, उस पर आप अगर आप क्लिक करोगे तो WordPress इजीली अपडेट हो जाएगा। बट अभी उसके लिए प्रिकॉशंस क्या है कि WordPress अपडेट करने से पहले हमें क्या करना चाहिए, तो मैं जस्ट अभी एक सिंपली बता देता हूँ कि जब भी आप WordPress अपडेट करोगे यहाँ से, तो आपको क्या करना है कि आपको पूरे वेबसाइट का बैकअप लेके रखना है। कभी-कभी क्या हो जाता है कि जब WordPress अपडेट करता है तो WordPress उसके जो पुराने फाइल्स रहते हैं उन सबको डिलीट करके न्यू फाइल्स ऐड कर देता है। तो पॉसिबल हो सकता है कि आपका कुछ डेटा मिस हो जाए, तो उससे अच्छा रिस्क क्यों लिया जाए। ठीक है, तो उससे अच्छा आप पहले बैकअप रख लो आपके पास और उसके बाद अपडेट कर देना। ओके, उसके बाद आता है प्लगइन्स। अब ये प्लगइन्स क्या है, ये जब हम प्लगइन्स के ऑप्शंस में जाएंगे, देखिए यहाँ पे प्लगइन ऑप्शन है, उसमें हम देखेंगे, उसमें भी सेम है। अगर प्लगइन का कोई अपडेट आता है तो यहाँ पे शो होगा, मतलब जो जो प्लगइन्स के अपडेट्स आएंगे वो यहाँ पे शो होंगे। थीम्स, थीम्स क्या है ये भी हम थीम्स में देखिए, ये अपीयरेंस के अंदर ऑप्शन रहता है थीम्स का, ये भी जब हम अपीयरेंस ऑप्शन देखेंगे, उसके अंदर के थीम्स देखेंगे, तब मैं आपको बता दूंगा। सिंपली अभी के लिए आप समझ लो प्लगइन्स मतलब आपको कोई फंक्शनैलिटी अपने WordPress में ऐड करनी है तो, और थीम्स, थीम्स मतलब समझ लो कि आप लेआउट होता है आपके वेबसाइट का, टेम्पलेट होता है इन शॉर्ट। ओके, तो अगर थीम्स के कोई अपडेट आएंगे तो यहाँ पे आपको दिखेंगे, ठीक है। तो बस यही है अपडेट्स का ऑप्शन। तो I hope आपको ये अपडेट्स का ऑप्शन समझ आया होगा। अभी थीम्स का बोले तो अभी देखिए यहाँ पे सब थीम्स अप टू डेट है, और अगर हम फ्रंट एंड चेक करेंगे, देखिए अभी ये यहाँ पे लेआउट है, तो ये भी कोई ना कोई थीम है ऑलरेडी और वो इंस्टॉल्ड है और वो अपडेटेड भी है, इसलिए यहाँ पे दिखा नहीं रहा। और जब जब हम थीम ऐड करेंगे और अगर उसका अपडेट आएगा तो यहाँ पे शो हो जाएगा। तो ये सब हम देखने वाले हैं थीम्स के सेक्शन में। तो अभी के लिए बस इतना समझ लो कि यहाँ पे जब आपको थीम्स का अपडेट आएगा यहाँ पे डिस्प्ले होगा, प्लगइन्स का अपडेट आएगा यहाँ पे डिस्प्ले होगा, WordPress का अपडेट आएगा यहाँ पे डिस्प्ले होगा। तो आपको समझेगा कैसा कि अपडेट आया है। तो जब भी अपडेट आएगा ना तो ये जो अपडेट्स लिखा है उसके सामने ऐसे वन टू थ्री फोर नंबर आ जाएगा, मतलब जितने भी अपडेट्स है वो यहाँ पे लिस्ट होंगे। तो आपको सिर्फ अपडेट्स में जाके इनको अपडेट करना है। ओके, तो I hope कि ये वीडियो आपको ज़रूर समझ आई होगी। इसमें हमने सिर्फ टॉप मेन्यू देखा जो हमें यूज़ होने वाला है फ्यूचर में WordPress की वेबसाइट बनाने में, वही ऑप्शन हमने देखे हैं अभी तक, ठीक है। अभी नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि पोस्ट हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, पोस्ट हम क्रिएट कैसे करेंगे, कैटेगरीज क्या है, टैग्स क्या है, और उसके अंदर एडिटर है, वो एडिटर भी हम डिटेल में देखेंगे ताकि आप जब भी पोस्ट बनाओगे तो आपको इजीली सब समझ आए। तो I hope आपको ये वीडियो समझ आई होगी कि आप इजीली अपडेट्स कैसे देख सकते हो, ये टॉप बार किस लिए यूज़ होता है, स्क्रीन ऑप्शंस क्या है, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को यही ख़त्म करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लो, और भी बहुत सारे WordPress के रिलेटेड वीडियोस आने वाली है जो कि आपको रियल में हेल्प करेगी WordPress की वेबसाइट बनाने में। और हाँ, इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा।